आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हम फ्यूल प्राइस की बात करेंगे। तेल के दाम आखिरकार इतने क्यों बढ़ते जा रहे हैं, पेट्रोल और डीजल के दाम। तो हम बात करें impact of crude oil prices on India. बहुत दोस्तों सौ पार हो गए, मतलब यार हद हो गई है। सौ से सौ रुपए से ज्यादा आपको पे करने पड़ रहे हैं पेट्रोल के, और अब लगभग लगभग सारे राज्यों में ही यही हाल है, सौ के आसपास ही है। तो अब देखिए, इसमें एक तर्क ये दिया जाता है कि global fuel price बढ़ रहे हैं। देखिए, वैसे तो अगर आप फ्यूल की कीमत देखो, चाहे वो डीजल हो पेट्रोल हो, तो उसकी तकरीबन वही चौंतीस से पैंतीस रुपए कमीशन अगर आप जोड़ लो, इतनी आती है। उसके बाद जो है ना वो सब टैक्स है। पहले सेंटर टैक्स लगाता है, फिर राज्य टैक्स लगाता है। राज्य जो है वो पेट्रोल और शराब से बहुत पैसा कमाते हैं। लेकिन हाँ, इस बार सच में ग्लोबल प्राइसेस बढ़ रहे हैं। तो हम बात करेंगे दोस्तों इसकी। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे आ जाए। तो भाई वही है कि इस समय जो प्राइस ऑफ क्रूड ऑयल है वो अपने हाईएस्ट लेवल पे है 2018 के बाद से। हम थोड़ा टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और आपको बताने की मैं कोशिश करूँगा। वैसे मैंने पेट्रोल पे काफी लेक्चर्स लिए हैं कि आखिरकार क्यों पेट्रोल के दाम इतने ज्यादा बढ़ जाते हैं, क्या उसका रिलेशन होता है, महँगाई से क्या रिलेशन होता है, वो सब मैंने लेक्चर किया हुआ है। लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊँगा। याद रखिएगा कि अगर पेट्रोल बढ़ेगा तो लॉजिस्टिक ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी, पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ेंगे तो उससे फिर महँगाई भी बढ़ जाती है, प्रोडक्ट भी महँगे हो जाएँगे। कोल शॉर्टेज भी आप देख ही रहे हैं कि कोल शॉर्टेज भी हमारे देश में हो गई है, दिक्कत हो रही है। एनर्जी शॉर्टेज हमको देखने को मिल रही है और ऊपर से पेट्रोल के दाम भी बढ़ रहे हैं। तो देखिए, इसमें सबसे बड़ी बात यही है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, कि OPEC, organisation of the petroleum exporting countries, यही प्राइसेस को फिक्स करता है। ये कार्टेल है, ये, ये एक समूह है, जो भी पेट्रोल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज है ना, उनका समूह है। अब ओपेक जो है वो सऊदी अरेबिया लीड करता है और लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है क्रूड ऑयल का सऊदी अरेबिया पूरी दुनिया में। दुनिया भर की जितनी डिमांड है उसका दस परसेंट अकेले सऊदी अरेबिया एक्सपोर्ट करता है, पूरी दुनिया को ये देता है। ठीक है, दो क्रूड ऑयल जो हैं उनको ट्रेड किया जाता है देमसेल्व्स, यानी कि मतलब खुद में ही, या उनके प्राइस के बेसिस पे बाकी क्रूड ऑयल का प्राइस सेट किया जाता है। तो ब्रेंट और वेक्स, वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, ये दो क्रूड ऑयल हमको देखने को मिलते हैं। तो आप ओपेक की बात करें तो ओपेक में वैसे तेरह मेंबर कंट्रीज है। ओपेक को बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा। Iran, Iraq, Kuwait, America, Saudi Arabia, Algeria, Libya, Nigeria, Gabon, Equatorial Guinea, Republic of Congo, Angola और वेनेजुएला।
अब ओपेक क्या करता है? ओपेक प्राइस को डिसाइड करेगा, प्राइस को घटा बढ़ा सकता है। कैसे प्राइस को घटाए बढ़ाएगा? क्योंकि भाई जो पूरी दुनिया का अस्सी प्रतिशत जो पूरा ऑयल है वो इनके पास है, तो ये कैसे प्राइस घटाएगा बढ़ाएगा? ये कुछ नहीं करेगा। अगर मान लीजिए कि इसको प्राइस बढ़ाना है तो बस अपने प्रोडक्शन को कम कर देगा, ठीक है, और अगर प्राइस घटाना है तो प्रोडक्शन को ज्यादा कर देगा। भाई जिसका प्रोडक्शन ज्यादा होगा उसका प्राइस घटेगा ना, और जिसका प्रोडक्शन कम हो रहा है लेकिन डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो उसका प्राइस बढ़ेगा ही बढ़ेगा। जैसे मास्क है, मास्क का प्रोडक्शन कम है लेकिन बहुत सारे खरीदार उसको लेने के लिए, लेकिन बाजार में आ नहीं रहा, तो उसका प्राइस ज्यादा हो जाएगा ना, मारामारी हो जाएगी मास्क के लिए। तो ग्लोबल ऑयल प्राइसिंग जो है वो इन्हीं ऑयल एक्सपोर्टर्स के बीच पे डिपेंड करती है, ये चीज है। अब अभी कोविड नाइनटीन में बहुत बुरी हालत हुई, आपको पता ही है, कोविड नाइनटीन में जो सप्लाई है वो बिल्कुल ठप हो गई थी। अभी ओपेक ने रशिया के साथ भी वो काम कर रहा है जिसको ओपेक प्लस बोला जाता है, ताकि ग्लोबल प्राइसेस और सप्लाई को फिक्स किया जा सके। तो वही है कि सप्लाई अगर लिमिटेड है, सप्लाई कम हो रही है, तो प्राइसेस बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। डिमांड ज्यादा है, सप्लाई कम है, तो भी प्राइसेस, जैसे कोविड नाइनटीन में हुआ, कोविड नाइनटीन में प्राइसेस बहुत ज्यादा बढ़ गए। आपने देखा कोविड नाइनटीन में पेट्रोल के दाम कितने ऊपर चले गए, और भारत पे तो बहुत ज्यादा इंपैक्ट होता है ना, भारत का करंट अकाउंट डेफिसिट, भाई आप पेट्रोल बाहर से मंगाते हो, आपको डॉलर में वो खरीदना होता है, तो जितना ज्यादा महँगा पेट्रोल होगा उतना ज्यादा आपका फॉरेक्स रिजर्व जाएगा, महँगाई बढ़ेगी ना, पेट्रोल महँगा होता है तो भाई मैंने बताया ना कि पेट्रोल और डीजल पे पूरा ट्रांसपोर्टेशन डिपेंड करता है, तो वो अपने आप महँगाई को बढ़ाएगा, इन्फ्लेशन बढ़ेगा। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी अपने रेट्स को घटाएँगे बढ़ाएगी इसी के हिसाब से, और ये सीधा का सीधा ये सीधा बर्डन जो है वो लोगों पे ही आता है। हमारा का हमारा जो डेफिसिट है वो ज्यादा होगा, हमारा इंपोर्ट बिल ज्यादा होगा, हमको ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, ये चीज है। अब इससे पहले हम और आगे बढ़ें, ब्रेंट और डब्ल्यूटीआई में आप डिफरेंस देख लीजिए, क्योंकि आप ब्रेंट ऑयल, ब्रेंट ऑयल आप अभी बार बार देखेंगे। देखो ब्रेंट क्रूड ऑयल जो है वो नॉर्थ सी से आता है, ब्रेंट क्रूड ऑयल वहाँ से निकाला जाता है, ये वैरायटी है ऑयल की बस, और कुछ नहीं, ठीक है। तो शेटलैंड आइलैंड और नॉर्वे के बीच में जो नॉर्थ सी आता है वहाँ से ब्रेंट ऑयल जो है वो निकाला जाता है। दूसरी वैरायटी ऑफ क्रूड ऑयल होती है वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट, जो कि अमेरिका से निकाला जाता है, टेक्सास, लुइसियाना, नॉर्थ डकोटा, दोनों ही ऑयल जो है बहुत ही हल्के होते हैं, ये चीज। अब देखिए ब्रेंट क्रूड ऑयल जो है वो इंटरनेशनल बेंचमार्क है, यानी कि ओपेक जो है वो ब्रेंट क्रूड ऑयल को ही देखता है प्राइजेस सेट करने के लिए। कहने का मतलब यह है कि भाई ब्रेंट क्रूड ऑयल के रिस्पेक्ट में प्राइजेस सेट किए जाते हैं।
और डब्ल्यूटीआई की बात करें, वेस्ट टेक्सास की बात करें, तो ये बेंच मार्क है अमेरिका के ऑयल प्राइसेस के लिए। America West Texas crude oil को इसको कंसिडर करता है, ये चीज है। भारत में Brent is the benchmark for oil prices. तो ब्रेंट, अगर ब्रेंट का प्राइस ऊपर जाएगा तो हमारा भी प्राइस ऊपर जाएगा, ये चीज है। शिपिंग की कॉस्ट ब्रेंट क्रूड ऑयल की थोड़ी कम होती है। क्यों? क्योंकि ये समुद्र से थोड़ा सा पास है ना, तो आसानी से शिप पे ये जा सकता है। वहीं अमेरिका की बात करें, वेस्ट टेक्सास की बात करें तो थोड़ा सा दूर है, तो शिप में जाने में टाइम लगेगा, वो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट जो है वो बढ़ा दे, बढ़ा देता है। इसलिए शिपिंग जो होती है डब्ल्यूटीआई की वो थोड़ी सी ज्यादा होती है। समझ गए आप? तो ये मैंने आपको पूरा एक बैकग्राउंड बता दिया। अब हम इस खबर की बात करते हैं। आप इस संदर्भ में आप खबर को समझ लेंगे। इंस्टा पे दोस्तों मैं आ गया हूँ, ये हमारा ऑफिशियल पेज है, यहाँ पे मैं सारी news, current affairs, recruitment news सब बताता रहता हूँ। तो फ्यूल प्राइसेस क्यों राइज हो रहे हैं? तो वही ब्रेंट क्रूड ऑयल आप समझ गए। तो ब्रेंट क्रूड जो है वो पचासी डॉलर पर बैरल क्रॉस कर गया। 2018 के बाद से ये सबसे ज्यादा है। दुनिया रिकवर कर रही है पैंडेमिक से, लेकिन आप देख रहे हैं कि तेल के दाम कितनी तेजी से ऊपर जा रहे हैं। और आप समझिए कि एक साल पहले ब्रेंट का जो उसकी कीमत थी वो 42.5 थी, यानी कि दुगना हो गया एक साल में दुगना। तो भाई पेट्रोल के दाम बढ़ेंगे ही बढ़ेंगे। अभी सरकार को बहुत बढ़िया ये क्या कहते हैं कि ये काफी अच्छा बहाना मिल गया सरकार को। अभी ओपेक प्लस मेंबर्स की जो सेकेंड राउंड ऑफ, मतलब जो लेटेस्ट राउंड ऑफ मीटिंग हुई, अब वही है ना कि अगर आपको तेल के दाम घटाने हैं तो भाई प्रोडक्शन बढ़ा दो, प्रोडक्शन बढ़ा दो। लेकिन प्रॉब्लम ये है ये लोग प्रोडक्शन भी नहीं बढ़ा रहे हैं। अभी ओपेक प्लस की जो मीटिंग हुई उसमें यही था कि भाई हम 4 लाख बैरल जो है पर डे सप्लाई करेंगे, इससे ज्यादा नहीं। नवंबर में हम सिर्फ और सिर्फ 4 लाख बैरल्स पर डे ही देंगे। इधर प्राइस बढ़ रहे हैं, अरे ज्यादा बढ़ाओ ना, आपके पास आप कर सकते हो, आप सप्लाई ज्यादा कर सकते हो, मतलब प्रोडक्शन बढ़ा सकते हो, लेकिन ये कर नहीं रहे हैं। Saudi Arabia, Russia, Iraq, UAE, Kuwait, अगर ये, ये top, top oil producing countries हैं, अगर इनके भी आउटपुट को मिला लें तब भी 14% कम ही आएगा। ठीक है। अब कोविड नाइनटीन में तो आपने देखा कि भाई, अ, सप्लाई में बहुत ज़्यादा कट आया। 2020 में सप्लाई हुई ही नहीं, कोविड नाइनटीन ट्रैवल रिस्ट्रिक्शंस इतने सारे लगा दिए गए। लेकिन अब इकोनॉमी रिकवर कर रही है तो भारत और बाकी ऑयल इंपोर्टिंग नेशंस बोल रहे हैं ओपेक प्लस कंट्रीज से कि भैया आप सप्लाई करोगे कि नहीं, तेल दोगे कि नहीं, कि हमारे ही तेल निकालोगे तुम। और यहाँ पे भारत, मतलब ये कुछ ये भी आरोप है कि जानबूझ के नहीं कर रहे हैं ऐसा, क्योंकि अगर आप तेल की सप्लाई ज्यादा नहीं करोगे तो तो प्राइस बढ़ जाएगा ना। आप देख रहे हो ना, 100 से ऊपर पेट्रोल चला गया है, तो आपको तो सप्लाई करनी पड़ेगी। नेचुरल गैस की बात करें तो ये भी ऑल टाइम हाई पे है, 56.3 dollar metric million British thermal unit. <laughs> M M B T U जो इसका यूनिट होता है, नवंबर में जो डिलीवरी होगी इतने रुपए में, ये चीज है। अमेरिका में भी सप्लाई साइड इशू है। अमेरिका में हरिकेन इडा आया है, उसमें भी सप्लाई प्रॉब्लम, नेचुरल गैस की बात कर रहा हूं। रशिया में भी नेचुरल गैस जितनी होनी चाहिए सप्लाई नहीं हो रही है। तो अगर आप कुल मिला के देख लें तो it all depends on supply, production ज्यादा कर नहीं रहे हैं ये। और आप ये देख सकते हैं कि ये पर डॉलर, प्रति डॉलर पर बैरल आप, बैरल आप देखिए 2014 में तो बहुत ज्यादा था, लेकिन ये देखिए 2018 में ये लोएस्ट लेवल पे आ गया था। ए, 2020 में मतलब 19 डॉलर प्रति बैरल पे आ गया था। 19 डॉलर, क्या आप विश्वास, विश्वास करेंगे? लेकिन 2021 में ये अगेन तेरह, तिहत्तर डॉलर पे आ गया। और अभी अगर बात करें तो ये 85 पे आ गया है। भारत पे क्या इंपैक्ट होगा? बहुत ज्यादा इंपैक्ट होगा भाई। पेट्रोल और डीजल के प्राइसेस जो है वो लगातार बढ़ते रहेंगे। 2021 में इतने पेट्रोल और डीजल के दाम कभी थे ही नहीं, 100 से ऊपर पहुंच गए हैं। दिल्ली में 105 रुपए लीटर पेट्रोल मिल रहा है, लखनऊ में भी दोस्तों 101 के करीब, अ, मतलब इतना ही है। आप समझिए कि पिछले 3 हफ्तों में 10 रुपए बढ़ गए हैं पेट्रोल के दाम। ये चीज है। अब भारत रिकवरी के उस पे है, रिकवरी के पाथ पे है, और भारत पेट्रोल ज्यादा कंज्यूम कर रहा है। इनफैक्ट डीजल से ज्यादा भारत में पेट्रोल कंज्यूम होता है जैसे ही पैंडेमिक रिस्ट्रिक्शंस हटाए गए। हालांकि फेस्टिव सीजन में डीजल का कंजम्पशन अभी बढ़ेगा, ऐसा, अ, S and P global Platts, Platts analytics ने बताया है कि अभी फेस्टिव सीजन में डेफिनेटली डीजल का कंजम्पशन बढ़ेगा। उसके बाद फिर अगर आप नेचुरल गैस की बात करें तो वही है कि नेचुरल गैस में भी इतने ज़्यादा हाई प्राइजेस हैं कि जो हमारी कंपनीज हैं वो उसी के ही हिसाब से प्राइजेस को एडजस्ट कर रही हैं। जो हमारे डोमेस्टिकली प्रोड्यूस्ड नेचुरल गैस है उसका भी प्राइस जो है वो इंटरनेशनल मार्केट से ही वो, अ, उसके बेसिस पे सेट होता है। Petroleum planning and analysis cell PPAC ने नेचुरल गैस का प्राइस जो ओएनजीसी और ऑयल इंडिया प्रोड्यूस करते हैं ये इस समय 2.9 डॉलर पर एमएमबीटीयू रख दिया है। और ये पहले कितना था? 1.79 पर एमएमबीटीयू, यानी कि नेचुरल गैस में भी हमको वृद्धि देखने को मिल रही है। आप देखो ना एलपीजी का बिल कितना आ रहा है, और हजार के करीब आ रहा है इस समय, हजार के करीब जो है आपकी गैस इतनी ज्यादा महंगी हो गई है। सीलिंग प्राइस भी 6.13 डॉलर तक बढ़ गया है। ये चीज है। तो एक तरीके से प्राइजेस जो है वो बहुत तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। अब इसकी वजह से प्रेशर आ गया है, सीएनजी पे भी प्रेशर आ रहा है, पीएनजी पे भी प्रेशर आ रहा है जो कि कुकिंग फ्यूल के लिए यूज होता है। सीएनजी का प्राइस जो है वो दो बार बढ़ाया गया, समझ लीजिए। और अभी नेशनल कैपिटल में ये लगभग पचास रुपए का मिल रहा है। पीएनजी का भी प्राइस जो है वो चार रुपए तक बढ़ा दिया गया। तो आप ये समझिए कि प्राइजेज जो है वो बहुत ऊपर से भारत में कोल शॉर्टेज, कोल जो है उससे हम जो एनर्जी है वो हम कोल से ही लेते हैं, कोयले से ही लेते हैं। भारत की 75% एनर्जी डिमांड तो कोयले से ही पूरी होती है। कोल, कोल बहुत महंगा हो गया, इंटरनेशनल प्राइसेस में कोल बहुत ज्यादा महंगा हो गया है। और हमारे, हमारे पास जितना कोल होना चाहिए था पैंडेमिक के बाद वो था नहीं।
तो ये काफी ज्यादा मुश्किल है और भारत में इंपैक्ट यही होगा कि भारत में प्राइसेस बढ़ रहे हैं और महंगाई भी बढ़ेगी। तो अब इसका सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन यही है कि सप्लाई ज्यादा हो, डिमांड ज्यादा हो, प्रोडक्शन ज्यादा हो, या फिर सरकार जो टैक्स कम करे, तभी यही सोल्यूशन है इसका। हमने शानदार बैंकिंग का कोर्स बनाया दोस्तों, वीडियो ऑन डिमांड, और अभी बैंकिंग की काफ़ी वांट्स भी निकली हैं, तो आप उसको अवेल कर सकते हैं। वो रिकॉर्डेड लेक्चर है, साढ़े चार सौ प्लस घंटे का कंटेंट। आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, हमारा जो नंबर है, जो हेल्पलाइन नंबर है, उस पर आप व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, आप उसको कॉल भी कर सकते हैं। हमारे जो रिप्रेजेंटेटिव वो हमेशा आपकी हेल्प करते हैं, कॉल बैक भी करते हैं अगर आप वो कॉल मिस हो जाती है। लेकिन आपसे एक रिक्वेस्ट है भाई, आप ऑफिस टाइम में कॉल करो, सुबह दस से लेकर शाम साढ़े सात बजे तक। आप सुबह छः बजे कॉल करते हो, आप रात बारह बजे कॉल कर देते हो, आप रात ग्यारह बजे कॉल करते हो और एक के बाद एक कॉल करते ही रहते हो, तो भाई ये मत करो, ठीक है। वो भी एम्प्लॉय है और आप समझो ये बात को, ठीक है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.